कॉलेज से वापस आते हुए मैं कपड़े की दुकान के बाहर खड़ी हो जाती और हसरत भरी नज़रों से फैंसी सूट देखती। एक दिन दुकान के मालिक ने मुझे अंदर बुला लिया। पूछा, कौन सा सूट लेना है? मैंने कहा, मेरे पास पैसे नहीं है। वह कहने लगा, कोई बात नहीं, फ्री में ले जाओ, बस शर्त यह है, यह सूट मैं खुद तुम्हें अपने हाथों से पहनाऊंगा। मैं लालची थी, इसलिए मान गई। फिर उसने मुझे दुकान के अंदर कर लिया और फिर मेरे कपड़े अपने हाथों से। कॉलेज से आई हुई जब भी मेरी नज़र उस कपड़े की दुकान पर पड़ती तो मेरा दिल बेचैन होने लगता। मेरे कदम खुद ब खुद उसे दुकान की तरफ बढ़ने लगते थे। हमारे मोहल्ले के छोटे से बाजार में खुलने वाली यह दुकान पूरे बाजार में अलग ही लगती थी। शीशे के दरवाजे लगे हुए थे। बहुत बड़ी सी दुकान थी जहां फैंसी ड्रेस की भरमार थी। एक से बढ़कर एक फैंसी ड्रेस सजा के रखा गया था। बाहर शीशों से ही वह ड्रेस मेरी नज़रों के सामने आ जाती थी और मैं गहरी ठंडी आहें भरती थी। आज भी तो सामने लगे गिरे और सिल्वर काम वाले फैंसी गाउन पर मेरी जो नज़र टिकी तो हटने को तैयार ही ना थी। मैं अपने बढ़ते हुए कदमों को रोक नहीं पाई थी। तेज चलते हुए मैं उस दुकान के बाहर खड़ी हो गई जहां शीशे से नजर आने वाली उसे फैंसी गाउन ने मेरे होश उड़ाए थे। बड़ी हसरत भरी नज़र से मैं उस गाउन को देख रही थी जो यकीनन मेरी पहुंच से बहुत दूर था। जिस घराने से मेरा संबंध था, मैंने आज तक अपने ख़ानदान के अमीर घरों की लड़कियों के उतरण ही पहनकर गुजारा किया था। मुझे नहीं याद की कभी होली दिवाली पर भी मेरी माँ ने मुझे नई ड्रेस लेकर दी। वह यही कहते हैं कि यह तुम्हारी मौसेरी बहन टीना है ना, यह उसकी ड्रेस है, तुम्हारी मौसी ने दी है। कह रही थी कि टीना ने यह ड्रेस बस कुछ ही बार पहनी है, निहारिका को पहना देना दिवाली पर। माँ के कहने पर मैंने अपने मुंह के एक्सप्रेशन बिगाड़े थे। मैंने कहा, माँ मुझे कभी भी नए कपड़े लेकर क्यों नहीं देती हो, कभी तो ले लिया करो। इस बार मुझे नहीं पहने किसी की भी उतरण। मेरी बात सुनकर मेरी माँ ने मेरी कमर पर एक ज़ोरदार छपकी मारी। कहने लगी, पेड़ों पर नहीं उगते पैसे, तेरा बाप रोज़ इनामदारी से कमा कर लाता है और पूरा दिन बेचारा मेहनत ही करता है, तो बस इतना ही कमाता है कि इज्जत की रोटी हम खा लेते हैं, कम से कम किसी के आगे भीख तो नहीं मांगनी पड़ती। और एक तू है कि तेरे नखरे ही खत्म नहीं होते। मैंने कहा, माँ ये भीख नहीं तो क्या है, कभी चाचा की बेटियों के उतरण तो कभी मौसी की बेटियों की, और कभी आपकी उस पक्की सहेली की बेटियों की उतरण। क्या मैं सिर्फ उतरण पहनने के लिए ही पैदा हुई थी? मुझे नहीं चाहिए किसी के भी कपड़े, ऐसा करो दोनों छोटी बहनों को दे दो। मैं अपने से छोटी दोनों बहनें मोना और पायल की तरफ इशारा किया था।
मैंने बहुत सारे कपड़े गोद से हटाकर एक तरफ रखे और बाहर निकल गई। छोटा सा घर था, जिस घर में बस दो ही कमरे थे। कोई मेहमान आता तो आंगन में कुर्सियां टेबल रखकर हम मेहमानों को बिठाते थे। एक कमरा मेरा और मेरी दोनों छोटी बहनों का था और मेरे मम्मी पापा का। मेरी उम्र इस समय अठारह साल थी। मेरी दोनों छोटी बहनें मोना और पायल जुड़वा थीं। वह मुझसे तीन साल छोटी थी। मेरी दोनों छोटी बहनें सरकारी स्कूल में पढ़ती थीं और मैं सरकारी कॉलेज में। कॉलेज से बस में वापस आते हुए मेरी बस मुझे बाजार में उतरती थी। वहां से मुझे पैदल गलियों में जाकर अपने घर तक आना पड़ता था। लेकिन बाजार से गुजरते हुए मेरी नज़रें वहां पर मौजूद दुकानों पर ही टिकी होती थीं। कभी ज्वेलरी की दुकान पर, कभी मेकअप की दुकान पर, कभी कपड़ों की दुकान पर। जब से यह नई दुकान खुली थी, मैं तो सारी दुकानों को भूल गई थी। काफ़ी बड़ी जगह पर यह दुकान बनाई गई थी। दुकान क्या थी, पूरा मॉल टाइप का बनाया गया था, जिसके अंदर ज्वेलरी, मेकअप, फैंसी कपड़े बहुत कुछ मौजूद था। वह सब जो मेरी ध्यान को अपनी तरफ खींचना था। मैं बड़ी हसरत भरी नज़रों से उन सामान को और कपड़े को देखा करती थी। शीशे के अंदरूनी हिस्से पर वह गाउन लगा हुआ था और मैं बाहर से उस पर हाथ फेर रही थी। अपनी सोचों में ही गम थी कि अचानक मेरे पीछे से एक मर्दाना आवाज़ आई, ये क्या देख रही है? मैडम जी अंदर आइए, मैं आपको और भी वैरायटी दिखाई देता हूँ। बाहर से देखने से अंदाज़ा थोड़ी होता है। शायद वह उस दुकान का मालिक था। मैंने पलट कर देखा तो वह पच्चीस छब्बीस साल का नौजवान था। देखने में काफ़ी हैंडसम भी था। मेरी जेब में तो एक ढेला भी नहीं था, मैं तो बस देखकर ही अपना दिल खुश कर रही थी। मैंने कहा, नहीं नहीं, बस मैं तो यूं ही देख रही थी। वह कहने लगा, अंदर आइए, मैं आपको और भी वैरायटी दिखाई देता हूँ। मैंने कहा, नहीं, मुझे अभी ज़रूरत नहीं है, बस मुझे यह ड्रेस अच्छी लगी थी। वैसे इस ड्रेस की कीमत क्या है? मैं यूं ही पूछ लिया था। वह कहने लगा, वैसे तो यह ड्रेस तीस हज़ार की है, लेकिन मैं आपको कम कर दूंगा। यह बात उसने अपने चेहरे पर बहुत ही प्यारी सी मुस्कान से जाकर कही थी, लेकिन मेरे पास तो जेब में पच्चीस तीस रुपए भी न थे। मैंने ठंडी गहरी सांस भरी और कहा कि मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं, मैं फिर कभी आऊंगी। मैं तो अपनी जान छुड़वाना चाहती थी, लेकिन वह लड़का कहने लगा, आप अंदर तो आइए, मेरे पास कम कीमत के भी बहुत ही खूबसूरत वैरायटी के कपड़े मौजूद है। मेरे दिल में लालच आ गया कि चलो देख लेने में क्या दिक्कत है, ले तो मैं नहीं सकती हूँ, लेकिन देख तो सकती हूँ, देखकर ही अपना दिल बहला लूंगी। वैसे भी बाहर चिल्लाती धूप में बार बार मेरे माथे से पसीना बह रहा था, जिन्हें मैं अपने हाथ में पड़े हंकी से साफ कर रही थी। लेकिन जैसी ही मैं दुकान के अंदर दाखिल हुई, ऐसी ही ठंडक ने मुझे अंदर तक सुकून पहुंचा दिया था। वह लड़का कहने लगा, उफ, बड़ी गर्मी है बाहर, आइए और बैठिए, मैं आपको बहुत सारे कपड़े दिखा देता हूँ।
उस समय उसकी दुकान पर कोई नहीं था। मैं सामने रखी कुर्सी पर बैठ गई। वह मुझे अलग अलग तरह की खूबसूरत ड्रेस दिखने लगा था। एक से बढ़कर एक ड्रेस देखकर मेरा जी चाहा कि सारे उठाकर खरीद लूं, लेकिन हम गरीबों के पास बस हसरत भरी नजरें ही रह जाती है ठंडी आह भरने के लिए, जो मैं उस वक्त कपड़ों को देख देख कर भर रही थी। एक से बढ़कर एक फैंसी ड्रेस देखकर मैं उनमें ही खोकर रह गई थी, लेकिन मेरे होश इस समय उड़े जब उस लड़के ने एक लाइट पिंक रंग का फैंसी दुपट्टा मेरे सर पर उड़ा दिया। मैं एकदम चौंक सी गई थी। मेरी उस पर नज़र पड़ी तो वह मुस्कुरा रहा था। कहने लगा, सामने आईना है, आप देखो, यह रंग आप पर कितना जच रहा है। आप इस कलर में बड़ी ही प्यारी लग रही है। मेरी नज़र के सामने लगे शीशे पर पड़ी तो वाकई मुझे अपना आप खूबसूरत लगने लगा। मैंने वह दुपट्टा अपने सर से उतरकर वापस रख दिया। मैंने कहा कि इसकी क्या कीमत है? आप जितना भी दे दे, मैं खामोशी से रख लूंगा। मैं उसकी बात सुनकर कुछ हैरान हुई। मैंने कहा, नहीं, आप मुझे इसकी कीमत बता दें। अगर मेरे पास पैसे हुए तो मैं ले लूंगी। वह कहने लगा, कीमत को छोड़ो, इस ड्रेस को देखकर लगता है आपके लिए ही बना हो, इसलिए आप जो दे देंगे मैं खामोशी से रख लूंगा। मैंने कहा, अगर मैं फ्री में ले जाऊं तो? मेरी बात पर वह हंसने लगा। मुझे अंदाज़ा ही नहीं था कि वह ऐसा भी कर है। उसने ड्रेस पहना किया और मुझे थमा दिया। कहने लगा, ले जाए, आप जैसे लड़की के लिए मेरी तरफ से एक छोटा सा गिफ्ट है। यह सुनकर मैंने फ़ौरन से उसके हाथ से थैली ली और वहीं पर रख दी और दुकान से बाहर निकल गई। मेरे दिल की धड़कन बहुत ज़्यादा तेज़ चल रही थी। तेज़ी से कदम बढ़ाते हुए मैं घर पहुंची थी। घर आई तो मेरी माँ का वही रोज़ का सेंटेंस कि थोड़ा थोड़ा खाना खाया करो, मुझे इसी खाने से रात तक का गुजारा करना होता है, फिर तुम्हारे पापा आते हैं तो ढंग की चीज़ ही नहीं होती है रखने के लिए। मेरी छोटी बहनें स्कूल से वापस आ चुकी थी और माँ उनको खाना खिलाते समय रोज़ यही बात दोहराया करती थी कि कम कम खाना खाया करो। हम तीनों बहनें ही थे, भाई कोई नहीं था। और इस बात का ताना लगभग रोज़ ही हम अपनी माँ से सुना करते थे कि क्या होता था, तुम्हें से कोई एक लड़का होता, हमें भी अपने दिन फिर जाने की उम्मीद होती, जैसे हम अपनी मर्जी से पैदा हुए थे। मेरे पापा का कहना था कि हमेशा इतनी ही पाव फैलाओ जितनी की चादर है, लेकिन हमारी चादर बरसों से बस बराबर ही थी, कभी बड़ी नहीं हुई थी। दो वक्त की रोटी खाकर सोते, यह अलग बात है कि बाकी अपनी ज़रूरत के लिए हमें दूसरों को देखना पड़ता था। मेरे चाचा और पापा सरकारी छोटी सी पद पर काम करते थे। चाचा की इतनी तनख्वाह नहीं थी जितनी वह ऊपर की कमाई कर लिया करते थे। उनके घर में हर चीज़ मौजूद थी, पैसे की कोई कमी नहीं थी, लेकिन मेरे पापा थे कि सारी इनामदारी उन्हें पर आकर ख़त्म हो जाती थी। मजाल है कि कभी अपनी तनख्वाह से एक रुपया भी ऊपर ले हो। मैं मन से कहती थी कि पापा क्यों अपनी नौकरी का फ़ायदा नहीं उठाते हैं।
चाचा भी तो है, उनके घर में तो ऐसी तंगी नहीं है। हालांकि पापा और चाचा की तनख्वाह बराबर ही है। तो मेरी माँ कहते हैं कि हमें हराम की कमाई नहीं खानी है, बस अपनी ज़िंदगी में खर्चों में कमी कर लेनी चाहिए, लेकिन हराम का पैसा नहीं खाना चाहिए। मेरा दिल चाहता था कि कोई अनहोनी हो जाए या कोई करिश्मा हो जाए कि मैं इस घर से निकलकर एक बड़े आलीशान घर में चली जाऊँ। और आज उस नौजवान लड़के को देखकर मेरा दिल पहली बार अनजानी सी ख्वाहिश करने लगा था। आज मैं जब घर पहुंची तो सीधा अपने कमरे में चली गई। उस लड़के की बातें मेरे अंदर हलचल सी मचा गई थीं। कमरे में जाकर पहले तो मैं अपनी दौड़ती भागती धड़कने को काबू में लाने की कोशिश की। सामने ही मेरी माँ का पुराना श्रृंगार मैच पड़ा था। उसे पर लगे शीशे पर जब मैं अपना आप देखा तो पहली बार मुझे अपना आप बेहद हसीन लगा था। बाकी आज से पहले मैंने तो कभी गौर ही नहीं किया था। मेरी रंगत तो सुर्खो सफ़ेद थी, नैन नक्श भी बड़े प्यारे थे, बाल भी कमर तक लंबे थे। मेरी गिनती खूबसूरत लड़कियों में होती थी, लेकिन ये गरीबी थी मैं जिसमें मार खा जाती थी, वरना मुझे में कोई कमी न थी। अब तो जब भी मैं कॉलेज से वापसी पर उस बाजार में बस से उतरती तो वह लड़का अपनी दुकान से बाहर खड़ा मुझे देखकर मुस्कुरा रहा होता। मैं फ़ौरन से नज़रें झुकाकर घर आ जाती। मगर एक बार सुबह कॉलेज जाते हुए मेरी दोनों बहनें मेरे साथ ही होती थीं। वह मोहल्ले में ही अपने गवर्नमेंट स्कूल में चली जाती और मैं बस स्टॉप पर खड़ी अपनी बस का इंतज़ार करने लगती। मैं बहुत ही दिल लगाकर पढ़ती थी, क्योंकि मैं जानती थी मेरी डिग्रियां ही मुझे इस गरीबी से छुटकारा दिला सकती है। एक दिन मैं यह बस स्टॉप पर खड़ी बस का इंतज़ार कर रही थी। जब मैं उसे लड़के को देखा, हालांकि इस वक्त तो बाजार बंद होता था, फिर वह लड़का इस समय बस स्टॉप पर क्या कर रहा था? जैसी ही मेरी उसकी नज़रों से टकरा हुआ तो वह मुझे देखकर मुस्कुराने लगा। मैंने फ़ौरन से अपनी नज़रें हटा ली और इस समय मेरी बस आ चुकी थी। मैं बस पर सवार हुई तो वह भी मेरी ही बस पर बैठ गया, लेकिन जैसे ही मैं अपने कॉलेज के लिए बस के नीचे उतरी तो वह भी नीचे उतर गया। यह देखकर मैं कुछ घबराई थी। वह गली भी सुनसान थी, थोड़ा दूर जाकर ही कॉलेज की लड़कियां नजर आती थीं। जैसे ही मैं बस से उतरी, वह तेज कदम उठाता हुआ मेरे बराबर में चलने लगा और बोला, मेरा नाम आदित्य है, वह मेरी अपनी दुकान है। मेरा इरादा तो ज़्यादा पढ़ाई करने का था, लेकिन बारहवीं क्लास पढ़ते ही मेरे पापा ने मुझे दुकान पर बैठा दिया। मैं उसकी बातें सुनकर हैरान थी कि यह सारी जानकारी वह मुझे क्यों दे रहा था। मैंने कहा, आप आप मेरे पीछे क्यों आ रहे हैं? यह सुनकर वह मुस्कुराने लगा और बोला कि आप मुझे अच्छी लगती है, इसलिए। मैंने कहा कि देखिए, मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ। कहने लगा कि मैं भी शरीफ टाइप का लड़का हूँ, लेकिन क्या करूँ, दिल के हाथों मजबूर हो चुका हूँ। आपके सिवा कुछ दिख ही नहीं देता। विश्वास करें, वह ड्रेस में अब तक आपके लिए संभाल कर रखी हुई है। आप मेरी दुकान पर कब आएंगे?
मैंने उसे अभी कोई जवाब नहीं दिया, बस यह कहा कि वह मेरा पीछा ना करे। यह कहकर मैं तेज तेज कदम बढ़ाती हुई अपने कॉलेज की तरफ बढ़ गई। उस दिन मैंने बहुत ही सीरियसली सोचा था कि वह लड़का मुझसे मोहब्बत करने लगा है और है भी अमीर, इतनी बड़ी दुकान का मालिक है, मुझे किस्मत इतना अच्छा मौका दे रही है तो मुझे किस्मत आजमानी चाहिए। अब जब भी वह मुझे मुस्कुरा कर देखता है तो मैं भी बदले में मुस्कुरा देती। धीरे धीरे मेरी उस लड़के से दोस्ती हो गई। मैं जब भी कॉलेज से वापस आती तो सीधा उसकी दुकान पर चली जाती। वह पहले अपने सारे ग्राहकों को निपटाता था। जब मैं अकेली उसकी दुकान पर रह जाती तो वह मुझे कानों में पहनने के लिए बालियां तो कभी अंगूठी देता, और उसने वह ड्रेस भी दिया जिसे अपनी अलमारी में छुपा के रख लिया था। उसकी दुकान पर कम कीमत की कॉटन की कढ़ाई वाले सूट भी मौजूद है। उन कपड़ों की कीमत भी पंद्रह सौ और दो हज़ार से कम नहीं थी। एक बार उसने खूबसूरत सा जोड़ा मुझे दिया और कहने लगा कि यह मेरी तरफ से रख लो। मैंने कहा कि मेरी माँ पूछेंगी तो क्या जवाब दूंगी कि आए दिन तेरे पास इतने कपड़े कहाँ से आते हैं, मैं तो हमेशा ही दूसरों की उत्तरण ही। ये कहने के बाद मैं एकदम से चुप हो गई। मैं उसे यह बताना नहीं चाहती थी कि मैं हमेशा दूसरों की उत्तरण पहनती आई हूँ। मेरी अधूरी बात को उसने ही पूरा किया। कहने लगा कि कह देना कि तुम्हारी किसी दोस्त ने गिफ्ट में दिया है। यह सुनकर मैं खुशी खुशी वह कपड़े लेकर घर चली आई। अब उस लड़की की मेहरबानियां मुझ पर बढ़ने लगी थीं। एक बार उसने मेरे हाथ पर मोबाइल थमा दिया। यह देखकर तो मैं हैरान रह गई, क्योंकि जो मोबाइल उसने मुझे दिया था वह कम से कम बीस पच्चीस हज़ार से कम न था। कहने लगा, इसे रख लो। मैंने कहा, मैं क्या करूंगी इसका? वह कहने लगा कि रात को मुझे बातें करना। मैंने वह भी रख लिया। फिर यह सिलसिला भी हम दोनों के बीच चल निकला था। मैं उससे फ़ोन पर बातें करने लगी। हम दोनों के बीच इजहार मोहब्बत भी हो चुका था, लेकिन अब वह मुझसे ज़िद करने लगा था। कभी कहता कि जो कपड़े मैंने तुम्हें दिए हैं मुझे पहनकर दिखाओ। कभी कहता है इस बार मैं तुम्हें बहुत ही फैंसी गाउन देना चाहता हूँ, लेकिन बदले में मुझे भी तुमसे कुछ चाहिए। दो महीने में पहली बार उसने यह ज़िद की थी। मैंने कहा कि तुम जानते हो कि मेरे पास इतने पैसे नहीं होते कि मैं बदले में तुम्हें कोई तोहफा दे सकूं। वह कहने लगा, बस जब तुम अकेली घर पर हो तो मुझे बुला लेना और यह ड्रेस पहनकर मुझे दिखा देना। मैंने कहा, ऐसा कैसे मुमकिन है? वह कहने लगा, मुझे नहीं मालूम, कुछ भी करो निहारिका, मुझे तुम्हें अपनी पसंद में देखना है। उसकी यह बात सुनकर मैं परेशान सी हो गई थी, लेकिन इसकी बात टाल भी नहीं सकती थी।
एक बार मेरी माँ मेरी अपनी सहेली सुनीता के घर गई थी। घर में छोटी बहनें थीं। मैंने सोचा कि आज मैं आदित्य को घर बुला लेती हूँ। मैं अपनी छोटी बहनों को बहाने से उनके दोस्तों के घर भेज दिया और कहा कि दो घंटे से पहले घर मत लौटना, वह खुशी खुशी चली गई। मैंने फ़ोन करके आदित्य से कह दिया कि इस वक्त मैं अपने घर पर अकेली हूँ। यह सुना था कि वह मेरे लिए बहुत सी कीमती तोहफे लेकर घर पहुँच गया। कहने लगा, यह सब तुम्हारे लिए है। जब मैं वह थैली खोलकर देखी है तो उसने वहीं गिरे और सिल्वर रंग का गाउन था, जिसे देखकर मेरी आंखें चमक उठी थीं। वह मुझे कुछ देकर मेरे करीब आकर कहने लगा, जल्दी से पहनकर दिखाओ। मैंने वह गाउन पहन लिया। मुझे देखकर तो वह अपनी आंखें झपकाना भूल गया था। उसने कुछ तस्वीरें मेरे साथ खींचना शुरू कर दी। मैंने कहा, यह क्यों खींच रहे हो? तो वह कहने लगा, बस मेरे पास ही रहेंगे। उसने एक वीडियो भी बनाई थी, जिसे वह मेरे बहुत करीब खड़ा था। कहने लगा, निहारिका सिर्फ मेरी है। मूवी बनाते हुए वह मेरी बेहद करीब हो चुका था। इस वक्त तो हम दोनों ही घर पर अकेले थे। मेरा दिल बुरी तरह बेचैन हुआ था। दिल अजीब ले पर धड़कने लगा था। वह मेरे इतने करीब था कि उसके बदन से उठती तेज परफ्यूम की खुशबू मेरे नाक से टकराने लगी थी। मेरा दिल बेकाबू होने लगा था, लेकिन जल्दी ही मैंने खुद को संभाला और मैं फ़ोन से पीछे हट गई। मेरे यूं पीछे हटने पर उसने अपना मोबाइल बंद किया और जेब में रख लिया। वह कहने लगा, निहारिका, अब तुमसे दूर रहना मुझे मुश्किल लगने लगा है। मैंने कहा, तुम अपना रिश्ता मेरे लिए क्यों नहीं भेज देते? मेरी बात सुनकर उसके चेहरे के हाव भाव बदले थे। कहने लगा, मेरे पापा अभी नहीं मानेंगे। मैंने कहा, क्यों नहीं मानेंगे आदित्य? मैं तुम्हारे बगैर किसी और की नहीं हो सकती। मेरी माँ मुझसे कह चुकी है कि अगले साल में ही वह मेरी शादी कर देंगे। मेरी बात सुनकर वह परेशान हुआ था। कहने लगा, मुझे कुछ समय दो, मैं उन्हें मनाने की कोशिश करूंगा। तू मेरा इंतज़ार करना, मैं उनको राज़ी कर लूंगा। यह कहकर वह रुका नहीं था, फौरन से वापस चला। कुछ घंटे बाद जब मेरी माँ घर वापस आई तो बड़ी खुश थी। उन्होंने मुझे तीन जोड़े दी जो बिल्कुल नए थे। कहने लगे, तुम्हारी सुनीता आंटी ने तुम्हारे लिए नए जोड़ भेजे हैं। मुझे उन कपड़ों को देखकर हैरत हुई थी कि आज सुनीता आंटी को यह ख्याल कैसे आ गया, वरना तो हमेशा अपनी बेटी की उत्तरण ही मुझे भेजते हैं। और उसके बाद जो खबर मेरी माँ ने मुझे सुनाई थी, मेरे होश उड़ के रह गए थे। कहने लगी, तुम्हारी सुनीता आंटी ने तुम्हारा रिश्ता मांगा है। यह सुनकर मैं हैरान हो गई। मैंने माँ को देखा था, सुनीता आंटी का तो बस एक ही बेटा था और वह भी शादीशुदा था और मुझे दस साल बड़ा था। मैंने कहा, माँ, आंटी का कौन सा बेटा है? सुनीता आंटी का तो एक ही बेटा है और वह भी शादीशुदा है। माँ कहने लगी, अरे अपना रोहन ही तो है। माँ की बात सुनकर मेरे चेहरे की रंगत उड़ी थी। मैंने कहा, माँ आप होश में तो है, मैं रोहन से शादी कैसे कर सकती हूँ, वह तो शादीशुदा है।
माँ कहने लगी, अरे उसकी पत्नी तो बड़ी नखरे वाली थी, चार साल भी न टिक सकी, उन्होंने उसे तलाक दे दी है। यह सब सुनकर मैं अपने होश खो बैठी थी। हालांकि मैं जानती थी कि रोहन की पत्नी किरण काफ़ी अच्छी थी। हाँ, सुनीता आंटी और उनके बच्चे बड़े ही बदतमीज थे और रोहन तो किरण पर हाथ उठाने से भी बाज नहीं आता था। मैंने कहा, नहीं माँ, मैं किसी सूरत रोहन से शादी नहीं करूंगी। मेरी इनकार को सुनकर माँ भड़क उठी। कहने लगी, अरे महीने के लाखों कमाता है रोहन, तुझे तो ऐसी किस्मत पर खुश होना चाहिए। मैंने कहा, नहीं, मैं रोहन से शादी नहीं करूंगी। यह कहकर मैं अपने कमरे में चली गई और रोने लगी। रात को जब मैं आदित्य को फ़ोन किया कि मैं उसे बता सकूं कि मैं किसी मुसीबत में फंस गई हूं, तुम बस जल्दी से जल्दी अपना रिश्ता भेज दो, लेकिन आदित्य का फ़ोन बंद जा रहा था। आज से पहले कभी भी आदित्य का फ़ोन बंद नहीं हुआ था। मैं बेहद परेशान हो गई थी। अगले ही दिन मैं बाजार चली गई, लेकिन आज उसकी दुकान पर कोई पचास साल का आदमी बैठा हुआ था, शायद आदित्य के पापा थे। इसलिए मैं मायूस होकर घर लौटी थी। मैं आदित्य को बहुत फ़ोन किया, लेकिन उसका फ़ोन लगातार बंद की बंद ही जा रहा था और जब भी मैं उसकी दुकान पर जाती तो आदित्य की जगह उसके पापा होते। मैं कुछ देर में ही दुकान से बाहर खड़ी रहती। एक बार मैं दुकान के अंदर चली गई। वह आदमी कहने लगा, आपको क्या चाहिए बेटा? रोज़ आप मेरी दुकान के बाहर ही खड़ी रहती है। मैंने कहा, मैं आपकी दुकान से एक ड्रेस लेकर गई थी, आपका बेटा उसे वक्त वहां बैठा था। मैंने उसे कुछ पैसे दिए थे, लेकिन दो हज़ार का नोट के उसके चेंज नहीं थे, इसलिए उसने कहा कि वह मुझे पैसे बाद में दे देगा। मैं रोज़ उसे देखने आती हूँ ताकि अपने पैसे वापस ले सकूं। वह कब वापस आएगा? मेरी बात सुनकर उस आदमी ने हैरत का इजहार किया। कहने लगा, मेरा बेटा, मेरा तो कोई बेटा यहाँ नहीं। यह सुनकर तो मेरे होश उड़े थे। मैंने कहा, उसका नाम आदित्य है, आपका ही बेटा है ना? वह और इसी दुकान पर होता था। यह सुनकर उसकी आदमी के चेहरे पर गुस्सा सा फैल गया था। वह कहने लगा, वह लड़का तो मेरा नौकर था। कमबख्त पिछले दो महीने में चालीस पचास हजार का सामान मेरी दुकान से गायब कर चुका है। पैसों की अलग हेरा फेरी की है। मैंने उसे नौकरी से निकाल दिया है। तुम बताओ कि तुम्हारे कितने पैसे थे, वह मैं तुम्हें दे देता हूं। मैं क्या बताती, मेरा दिमाग तो सोचने समझने के काबिल ही नहीं रहा था। मैं बुझे दिल के साथ घर पहुंची तो मेरी माँ बेहद गुस्से में खड़ी थी। मेरे पापा भी घर पर मौजूद थे, जो सर पकड़ रहे बैठे थे। सामने चाचा भी मेरे गुस्से से देख रहे थे। मुझे हैरत थी, यह सब यहाँ क्यों मौजूद थे। मेरी माँ आगे पड़ी और मेरे मुंह पर जोरदार थप्पड़ दे मारा। कहने लगी, यह सब करने से पहले तू मर क्यों नहीं गई? हमारे विश्वास का तूने यह सिला दिया। मैं समझ नहीं पा रही थी कि मैंने क्या किया है।
मैंने कहा, माँ क्या हुआ है? मेरी बात पर चाचा ने अपना मोबाइल मेरे सामने कर दिया, जिस पर मेरी और आदित्य की वीडियो लगी हुई थी। यह देखकर मैं सांस लेना भूल गई थी। आदित्य ने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा था। उसने मेरी और अपनी वीडियो वायरल कर दी थी। मेरी और आदित्य की वीडियो के साथ एक बहुत ही घटिया टाइप का गाना भी लगा हुआ था। मुझे बदनाम करके रख लिया था। मेरी माँ रोने लगी। मुझे कहने लगी, तूने हमें कहीं मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा। मेरे पास कोई जवाब न था। आदित्य ने मोहब्बत के नाम पर मुझे बहुत गहरी चोट दी थी। वह तो कहता था कि मैं उसकी इज्जत हूँ, मेरे खातिर वह सबसे लड़ जाएगा। लेकिन यह सब झूठ था। दो दिन के अंदर अंदर मेरी शादी रोहन से कर दी गई। मेरे माँ बाप ने हाथ जोड़कर सुनीता आंटी की विनती की थी, वह मुझे अपना ले, अपनी बहू बना ले। मेरी किस्मत ने शायद उतरण ही लिखी थी। पति मिला तो वह भी उतरण ही मिला था। रोहन मुझे हर समय बदचलन के ताने देता रहता था। मैंने एक चुपी मुंह पर लगा ली थी। रोहन को जब गुस्सा आता तो वह मुझ पर हाथ उठाता था और मुझे न जाने क्या क्या सुनाता था। वह मुझसे कहता था कि तुमने उस लड़के के साथ कितनी बार मुंह काला किया होगा। मेरा जुल्म यही था कि मैंने सिर्फ मोहब्बत की थी। मैं आदित्य के साथ कोई गुनाह नहीं किया था, लेकिन मैं बद किरदार कहलाई जा रही थी। सुनीता आंटी ने मुझे नौकरानी बनाकर रख लिया था। दो साल मैंने बहुत ही मुश्किल में काटे थे, लेकिन उसके बाद जो गम का पहाड़ मुझ पर टूट पड़ा, उसने मेरी जिंदगी नरक बना दी थी। रोहन की एक एक्सीडेंट में मौत हो गई और उसका इल्ज़ाम भी मुझ पर लगा दिया गया कि मेरी मनहूस से वह मर गया है। सुनीता आंटी ने मुझे घर से निकाल दिया। मैं फिर से अपने माँ बाप के घर पर आ पड़ी। मेरे पापा का ट्रांसफ़र दूसरे शहर में हो गया। मैं पढ़ाई पूरी की और एक स्कूल में पढ़ने लगी। मेरी छोटी बहनें आप शादी के काबिल हो चुकी थीं। दोनों बहनें की शादी मैंने ही की थी। मेरे माँ पापा मुझे अभी बात नहीं करते थे। पापा भी अब नौकरी छोड़ चुके थे। मैंने अपने माँ बाप की सेवा में उम्र बुझाने लगी। दोनों ही बीमार होने लगे थे। कुछ सालों में मेरे माँ बाप भी भगवान को प्यार हो गए। समय गुजरने लगा था। मैंने एक छोटी सी गाड़ी खरीद ली थी। अकेली घर में रहती थी। एक बार मैं कॉलेज से वापस आ रही थी कि मेरी नज़र सामने एक दुकान पर पड़ी। मेरी गाड़ी को एकदम ब्रेक लगे थे। सामने कपड़े की दुकान पर वहीं खड़ा था। नज़र का चश्मा लगाए औरतों को अलग अलग कपड़े दिख रहा था। मैंने अपनी आंखों से आंसू साफ किया। गाड़ी पार्किंग एरिया पर लगाई, उसकी दुकान पर चली गई। उसे बस एक सवाल पूछना था कि उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, मैंने उसका क्या बिगाड़ा था। मैं उसके सामने कुर्सी पर बैठ गई। मेरी उम्र इस समय पैंतालीस साल की थी और आदित्य की उम्र चालीस के लगभग हो चुकी थी। मुझे देखकर उसके हाथ में पड़ा दुपट्टा वही गिरा था जो मेरे बराबर बैठी औरत को दिखा रहा था।
धीरे से उसने मेरा नाम पुकारा था। मैं उठकर खड़ी हो गई। मैंने कहा, मुझे तुमसे बस एक सवाल पूछना है। उसने अपनी दुकान पर मौजूद लड़के से कहा कि तुम दुकान का ख्याल रखना, मैं अभी आता हूँ। यह कहकर उसने मुझे दुकान से बाहर जाने का इशारा किया। वह मेरे साथ दुकान के अंदर मौजूद एक कमरे में आ गया, जो कुछ ऑफिस टाइप का बना हुआ था। सामने कुर्सियां और एक टेबल मौजूद था। वह मुझे कुर्सी पर बैठने का इशारा करने लगा। तुम यहाँ कैसे आई? मैंने हाथ के इशारे से उसे बोलने से रोक दिया। मैंने कहा, मुझे बैठना नहीं है और ना ही तुमसे कोई सफाई सुननी है। बस तुमसे एक सवाल पूछना है कि मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था? बस मोहब्बत ही की थी ना? तुम अपना नहीं सकते तो साफ इनकार कर देते। मुझे बदनाम क्यों किया? मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। मुझे इतना बड़ा झूठ क्यों बोला आदित्य? तुमने मेरी बात सुनकर वह कहने लगा, मैं तुमसे कोई झूठ नहीं बोला था। झूठ मेरे बाप ने बोला था। मैंने तुमसे शादी की बात जब अपने घर पर की तो मेरे पापा ने साफ मना कर दिया। वह मेरा रिश्ता कहीं और करना चाहते थे। उस रात मेरी पापा से बहुत बहस हुई थी। मैं गुस्से से घर से बाहर निकल गया। इत्तेफाक या फिर बदकिस्मती ही कहो, उसी रात कुछ चोर मेरा मोबाइल और पैसे छीन ले गए और मेरी टांग पर गोली मारकर वह नौजवान रफू चक्कर हो गए। मैं चलने फिरने के लायक भी नहीं रहा था, इसलिए दुकान पर मेरे पापा जाने लगे। झूठ उन्होंने तुमसे बोला था, मैंने नहीं। तुम्हारे बार बार दुकान पर आने से शायद वह समझ गए थे कि तुम ही निहारिका हो। लेकिन जब तुम्हारी और अपनी वीडियो मैंने सोशल मीडिया पर देखी तो मेरे होश उड़ गए थे। मैंने पापा से बहुत कहा कि वह बदनाम हो जाएगी, भगवान के लिए उसे मेरे लिए मांग ले। लेकिन मेरे पापा ने मुझे कमरे में कैद कर दिया। जब तक मैं चलने फिरने के काबिल हुआ, मालूम हुआ कि तुम्हारी शादी हो गई है और फिर मैं पीछे हट गया। मेरे पापा ने बहुत चाहा कि मैं उनकी पसंद की शादी कर लूं, लेकिन मेरी ना कभी हाँ में नहीं बदली। फिर जब तुम्हारे पति की मौत की खबर पहुंची तो मैं सोच चुका था कि तुम्हें अपना लूंगा, लेकिन तुम लोग घर छोड़कर जा चुके थे। मुझे बस यह मालूम था कि तुम दिल्ली गए हो, लेकिन दिल्ली में यह पता नहीं था कि तुम कहाँ पर हो। मैं अपने शहर को छोड़कर दिल्ली में दुकान ले ली और यही काम करना शुरू कर दिया। मुझे उम्मीद थी कभी तुम मुझसे मुलाकात होगी, लेकिन यह नहीं मालूम था कि तुम्हारा इंतज़ार में एक लंबी उम्र गुजर जाएगी। निहारिका, मेरा इरादा तुम्हें बदनाम करने का नहीं था। मेरी नीयत में होता तो उस वक्त यूं ही तुम्हारे घर से बाहर ना आ जाता। तुम और मैं उस समय घर पर अकेले थे। मैं जो चाहता तुम्हारे साथ कर सकता था, लेकिन मुझे तुमसे मोहब्बत थी, सच्ची मोहब्बत, इसलिए मैं तुम्हें इज्जत से अपनाना चाहता था। लेकिन मेरा मोबाइल चोरों ने छीन लिया था और शायद उन्होंने ही हमें बदनाम कर दिया था। उन्होंने ही मेरी वीडियो वायरल कर दी होगी।
आदित्य की बात सुनकर मैं चुप सी हो गई। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। कहने लगा, आज भी मैं तुम्हारे इंतजार में हूं। वह आज भी मेरे इंतजार में था, लेकिन समय बहुत आगे बढ़ चुका था। मैं समझ नहीं पा रही हूं कि क्या फैसला करूं। आप ही मेरी मुश्किल आसान करें। तो दोस्तों, अगर आपको यह कहानी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें और Story corner चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और इसे ऑल पर सेट करें ताकि आपको नई वीडियो की सूचना तुरंत मिल जाए। धन्यवाद।